अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं बहुत ही प्यारी सी high low frock की कटिंग और stitching शेयर करूंगी। ये शॉर्ट में मैं बना रही हूँ, लॉन्ग में नहीं है। और इसके लिए टोटल कपड़ा मैं यूज़ कर रही हूँ, ये मेरे पास दो मीटर तकरीबन कपड़ा है और इसका जो अर्ज़ है ना वो बड़ा है, यानी कि इसका जो अर्ज़ है वो सिक्सटी इंचज़ का अर्ज़ है और इसका जो लेंथ टोटल है वो टू मीटर है, ठीक है। और ये मेरे पास लॉन में कपड़ा है और मैं साइज़ स्मॉल के लिए ये बना रही हूँ, ठीक है। आप यही तरीका यूज़ कर सकते हैं और कोई भी साइज़ ले सकते हैं। सबसे पहले जो ऊपर का योक है वो रेडी करना है, जिसकी लेंथ मैंने 15 इंचज़ लेनी है। लेंथ आप अपनी मर्ज़ी से भी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा, लेकिन 15 से ज़्यादा हो, इससे कम ना हो, ठीक है। और इसको मैंने ऐसे ही काट लेना है। ये देखें, इस तरह से मैंने उसको काट लिया है और उसके दो पीस मैंने कर लिए हैं जितने मुझे चाहिए थे। इसकी चौड़ाई मैंने ली है 22 इंचज़ और लंबाई ली है 15 इंचज़। चौड़ाई आप अपनी चेस्ट के हिसाब से लेते हैं, उससे तीन इंच एक्स्ट्रा चौड़ाई लेनी होती है जितनी आपकी चेस्ट होगी। और फिर इन दोनों को मैंने इस तरह से फ़ोल्ड कर लेना है कटिंग करने के लिए और फिर इसकी जो कटिंग है वो स्टार्ट करनी है। सबसे पहले इसके शोल्डर का आपने निशान लगाना है, जो कि मैं लूँगी सेवन एंड हाफ़ इंचज़। और जितना शोल्डर होता है उतना ही आर्म होल की लेंथ होती है, सेवन एंड हाफ़ इंचज़ ही, यानी कि इस तरह से इसको मैंने शेप दे ली है। और उसके बाद आपने चेस्ट का निशान लगाना है। मैं लगाऊंगी नाइन एंड हाफ़ इंचज़ पे और फिर इसको इस तरह से गुलाई दे लेनी है आर्म होल की। उसके बाद आपने फिटिंग का निशान लगाना है एट एंड हाफ़ इंचज़ और फिर चेस्ट के निशान को और फिटिंग के निशान को इस तरह से आपने मिला देना है और थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ के मार्जिन के लिए आपने इसकी कटिंग कर देनी है। और यहाँ से सेम उसी पे आपने निशान पे काट लेना है। ऊपर से तकरीबन आधा इंच आपने इसको रेब दे लेना है और यहाँ पे चेस्ट के निशान पे आपने छोटा सा कट देना है यहाँ पे। और फिर फ्रंट को आपने डीप कटिंग थोड़ी सी उसकी कर लेनी है। तो सिर्फ फ्रंट वाला हिस्सा लेना है और उसको आपने थोड़ा सा डीप यहाँ से कर लेना है। तो ये कटिंग हमारी ऑलमोस्ट डन है। नीचे वाला हिस्सा रेडी करना है, लेकिन उससे पहले जो फ्रंट नेक है उसकी मैं कटिंग कर लूँगी। मैं नेक की विड्थ ले रही हूँ थ्री इंचज़, आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इसकी डेप्थ जो है वो मैं इस तरह से लूँगी फोर इंचज़। फिर इन दोनों को आपने इस तरह से मिलाना है गुलाई देते हुए और अभी इसी जगह से इसकी जो कटिंग है वो कर लेनी है। तो ये हमारा जो फ्रंट नेक है वो आपने इस तरह से काट लेना है।
बैक भी आप साथ ही काट सकते हैं, लेकिन मैं अभी बैक की कटिंग जो है वो नहीं कर रही, सिर्फ फ्रंट की कटिंग की है। साथ ही मैंने इसको दो हिस्सों में काट लिया है मिडल से। नेक की कटिंग करने के बाद ये देखिए इसके दो पीसेस कर लिए हैं फ्रंट के, बैक वैसे ही है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा था हमारे पास योक काटने के बाद वो लिया है और उसको आपने इस तरह से ट्राई एंगल शेप में फ़ोल्ड कर लेना है। सिंगल मैंने कपड़ा लिया है और उसको ट्राई एंगल शेप में आपने फ़ोल्ड करना है। मैं आपको ज़रा खुली जगह पर रख के दिखाती हूँ, यहाँ पे आपको ठीक से नज़र नहीं आ रहा होगा, तो मैं आपको ज़रा इसको भी रख के दिखाती हूँ कि आपने किस तरह से इसको रखना है। ये देखें जिस तरह से मैंने इसको रखा है, तो ये सिंगल ही कपड़ा लिया है और उसको इस तरह से ट्रायंगल शेप में आपने रख लेना है। और उसके बाद आपने इसका ये वाला जो कॉर्नर है ये पकड़ना है और एक बार फिर से इसको ट्रायंगल शेप देनी है यहाँ से। ये देखें, ठीक है, इस तरह ये हो जाएगा। एक्स्ट्रा थोड़ा सा कपड़ा नीचे है वो आप देख रहे हैं, तो उसको आपने छोड़ देना है, उसको आपने कुछ नहीं करना। फिर यहाँ से आपने ऊपर वाली जो नोक है वहाँ से लेकर मिडल तक आपने देखना है कि उसकी लेंथ कितनी है। मेरे पास 28 इंचज़ आ रही है, तो फिर जितनी आपकी मिडल से लेंथ आई होगी ना उतनी ही आपने इसको दूसरे दोनों किनारों पे भी देनी है लेंथ और निशान लगा देना है उसको इस तरह से, ठीक है। दूसरी तरफ भी सेम ऐसे ही लगा लेना है। ये देखिए निशान मैंने लगा ले हैं और अभी इसकी कटिंग जो है वो कर लेनी है। तो टोटल ये 28 इंचज़ मिडल से है, ठीक है। मिडल से लेके इसके फिर चारों तरफ जो है ना वो 28 इंचज़ ही बन जाता है। तो अभी इस तरह से इसकी मैंने कटिंग कर ली है। जो नीचे का कपड़ा एक्स्ट्रा था उसको स्लीव्स के लिए मैं यूज़ करूँगी, तो वो संभाल के रख लेना है आपने। तो अगर इसको खोलेंगे तो ये इस तरह से कुछ लगेगा, इसका घेर जो है वो बहुत ज़्यादा बन जाता है। और फिर आपने फिर से इसको ज़रा फ़ोल्ड करना है, लेकिन जब ये आपने फ़ोल्ड करना है ना तो इसको आपने जो फ्रंट वाली साइड है वो ऊंची रखनी है और जो बैक है उसको थोड़ा सा लंबा रखना है, ठीक है। ये देखें, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ये वाइट लाइन लगी है, ये थोड़ा फ्रंट वाला हिस्सा है और मैं बैक सिक्स इंचज़ लंबा रख रही हूँ फ्रंट से, ठीक है। आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपने ज़्यादा फ्रंट को छोटा करना है तो आप और ऊपर कर सकते हैं, अगर ज़्यादा छोटा नहीं करना तो आप सिक्स की बजाय उसको फोर इंचज़ भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो अभी इसको ऊपर से काटना है। तो सबसे पहले जो आपने योक काटा हुआ था, ऊपर वाली बॉडी थी, वो लेनी है यहाँ से फिटिंग से, ठीक है। और उसको इस तरह से आपने रखना है। ये वाइट निशान आप देख रहे हैं ऐसे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो जिस जगह पे पूरा आएगा ना वहाँ पे आपने निशान लगा देने इस तरह से, ठीक है। तो उसको आपने मेजर कर लेना कि वो कितना है। मेरे पास फाइव इंचज़ बनता है तो फिर मैंने फाइव इंचज़ के हिसाब से ही इसको मिडल में भी निशान लगा देना है और इनको इस तरह से गुलाई देनी है, ठीक है। और एक बार फिर से मैं आपको मेजर करके दिखा देती हूँ, जो ऊपर वाली बॉडी थी हमारी वो यहाँ से आपने इस तरह से रखनी है और फिटिंग तक सिर्फ उसको करना है। जो एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए कपड़ा था ना वहाँ तक नहीं आपने लेके जाना, नहीं तो जो नीचे वाला हमारा घेर होगा ना वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और फिर आपको मसला होगा सिलाई करते वक्त। और ये जो छोटा वाला हिस्सा था ना इसको भी मिडल से काट लेना है क्योंकि ये साथ ओपन भी मैं रख रही हूँ। तो सिर्फ जो फ्रंट वाला हिस्सा है वो मैंने यहाँ से काट लिया है। अब आपको मैं खोल के दिखाती हूँ कि ये किस तरह से कुछ लगेगा खोलने के बाद। तो मिडल से आपने इसको गुलाई दी थी जो कि ऊपर के साथ अटैच हो जाएगी, तो जब इसको खोलेंगे तो इस तरह से ये कुछ लगेगा, ठीक है। इस तरह से मैं आपको इसको सीधा करके ज़रा दिखाती हूँ कि ये फोल्ड करने के बाद ऐसे कुछ लगेगा। ये सारा उसका घेर होगा जो कि काफ़ी ज़्यादा है और बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ से ये ओपन है और अभी इसको सिलाई करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने फ्रंट और बैक को सिलाई करना है, मतलब इसका जो तीरा है ना उसकी सिलाई लगा लेनी है आपने सबसे पहले। तीरे की सिलाई लगाने के बाद आपने फिटिंग की सिलाई लगानी है, बगैर नेक बनाए नेक को आपने नहीं छेड़ना, सिर्फ फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद जो नीचे वाले हमने घेर की कटिंग की थी वो आपने ऊपर वाले योक के साथ रेडी कर लेना है, मतलब सिलाई कर लेना है उसको इस तरह से। आप एक साइड से पकड़ के दूसरी साइड तक उसको सिलाई लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी जो नीचे वाली फ़्रॉक है वो बड़ी है थोड़ी, तो फिर आप मिडल से सिलाई लगाना स्टार्ट करें। अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा होगा तो फिर बाद में आप काट सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इसको सिलाई कर लिया है और अभी इसका जो ओपन वाला हिस्सा है ना उसको रेडी करना है। इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी लाजमी कीजिएगा। अभी ये मैंने पट्टी ली है, एक कपड़ा लिया है इसके ट्राउज़र का, और उसकी मैंने जो चौड़ाई ली है वो ली है अढ़ाई इंच, और लंबाई जितनी आपकी लेंथ होगी फ़्रॉक की उतनी आपने लंबाई लेनी है, ठीक है। और ये पट्टी सबसे पहले मैंने लेफ़्ट साइड पे लगानी है, ठीक है। आपने भी लेफ़्ट साइड पहले रेडी करनी है। तो लेफ़्ट साइड की आपने जो सीधी साइड है वो ऊपर की तरफ रखनी है और उसकी उल्टी साइड की तरफ आपने जो प्लेन पट्टी है वो रखनी है और फिर इस तरह से इसको सिलाई लगाते जाना है आपने। तो इसको ऐसे ही आपने सिलाई कर लेना है।
ये देखिए यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आपने क्या करना है। यहाँ से आपने इसको पकड़ना है और ये जो सिलाई है ये अंदर की तरफ करनी है और यहाँ से भी फोल्ड करके आपने इसको इस तरह से ऊपर सिलाई कर देना है। तो ये एक्स्ट्रा पट्टी रख के लगानी है, ये इसके ऊपर नहीं लगाई, मतलब ओवरलैप नहीं किया इसको, ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो अभी इसको मैंने प्रेस कर लिया था, इसकी जो तह है वो बैठ गई है और इसके ऊपर अभी सिलाई लगा देनी है इसके बिल्कुल किनारे पे। ऐसे ही आगे तक इसको कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारी जो लेफ़्ट साइड है ये कंप्लीट हो जाएगी ये पट्टी लगाने के बाद। उसके बाद आपने जो राइट साइड है वो रेडी करनी है। तो राइट साइड का आपने जो उल्टा हिस्सा है वो ऊपर की तरफ किया है और उसके बाद मैंने ये लेस यूज़ की है जिसका सीधा हिस्सा ऊपर की तरफ है और उल्टा हिस्सा नीचे की तरफ है, ठीक है। तो फिर इसको मैंने यहाँ पे सिलाई लगाते जाना है और ये मैं नीचे से स्टार्ट कर रही हूँ, मतलब घेर से इसको लगाना स्टार्ट कर रही हूँ, ऊपर नेक से मैंने दोनों तरफ से स्टार्ट नहीं किया, ठीक है। I hope कि आपको यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होगी, समझ आ रही होगी कि इसको आपने घेर से स्टार्ट करना है लगाना, ऊपर से नहीं। और फिर ऐसे ही जो लेस है वो लगाते जाना है। जितनी जितनी आपने बाहर छोड़नी है वहाँ तक आपने ये सिलाई लगानी है। तो ये देखें यहाँ पे मैं इसको एंड करूँगी और उसके बाद इसके ऊपर भी पट्टी लगानी है। वो पट्टी इस तरह से लगानी है कि ये देखें लेस नीचे की तरफ है और ये पट्टी जो मैंने ली है इसकी चौड़ाई ली है टू इंचेस और इसको अभी यहाँ लेस के नीचे रखना है, ठीक है। मिडल में लेस आ जाएगी, ऊपर हमारा जो फ्रॉक है वो होगा और नीचे पट्टी होगी। और ये जो आपने सिलाई लगानी है बिल्कुल उस सिलाई के ऊपर लगानी है जो ऑलरेडी लेस और फ्रॉक को अटैच करते हुए हमने लगाई थी। ऐसे ही नीचे तक इसको सिलाई लगा लेनी है और फिर इसको आपने फोल्ड कर लेना है ऊपर की तरफ। ये देखें इस तरह से इसको जब सीधा करेंगे तो ये देखें ये गुम हो जाएगी लेस, जो कि बहुत ही प्यारी लगेगी। और फिर आपने इसको ज़रा प्रेस कर लेना है, यहाँ से फोल्ड करना है और इस जगह पे आपने सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको प्रेस कर लिया है, इसकी जो तह है वो बैठ गई है और भी बहुत प्यारी सी इसकी जो फिनिशिंग है वो आ जाएगी। और अभी यहाँ पे आपने इसको सिलाई लगाना स्टार्ट कर देनी है। ये देखें बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगानी है। अगर आपने ये लेस वगैरह नहीं लगानी तो आप डायरेक्ट पट्टी भी लगा सकते हैं।
अब ये देखें जी, ये हो गई है कंप्लीट इस तरह से। ये देखें इस तरह से ये लग गई है ऊपर से लेके नीचे तक, सिर्फ फ्रंट पे। लेफ़्ट साइड जो है वो प्लेन है और जो राइट है वो ऊपर ऊपर की तरफ आएगी और उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि मैंने लेस अटैच की है, ठीक है। इसको अभी इसके ऊपर आप चाहें तो बटन लगा सकते हैं डायरेक्ट ही, अगर चाहें तो इसको पहले सिलाई लगा सकते हैं और फिर इसके ऊपर बटन लगा सकते हैं। मैंने पहले इसको सिलाई के साथ जोड़ना है और फिर इसके ऊपर बटन वगैरह लगाने हैं, ठीक है। तो तकरीबन मैंने ऊपर से ढाई तीन इंच कपड़ा छोड़ दिया है जिसको मैंने सिलाई नहीं करना, और नीचे से मैंने इसको सिलाई लगाना स्टार्ट करनी है। ये सिलाई आप देख सकते हैं कि मैं किस जगह लगा रही हूँ, जिस जगह पे लेस लगी हुई है वहाँ पे सिलाई लगा रही हूँ और नीचे वाला कपड़ा जो है वो सिलाई में आना चाहिए। पट्टी के ऊपर पट्टी रख के मैं सिलाई लगाऊंगी, ठीक है। तो इस सारे को नीचे तक सिलाई नहीं करना, थोड़ा सा नीचे से इसको ओपन छोड़ना है। तो आप देख लें कि आपने कितना छोड़ना है। मैं अपना बता देती हूँ कि मैं इसको कितना ओपन छोड़ रही हूँ। तकरीबन मैं एट इंचज़ तक इसको खुला छोड़ूंगी और बाकी जो हिस्सा है उस सारे को सिलाई कर देना है। यहाँ पर मैंने इसको एंड कर देना है। ये देखें जी, और अभी ये इस तरह से मैं आपको ज़रा सीधा करके भी इसको दिखाती हूँ। ऐसी ये रेडी हो गई है। ये देखें, इसके बाद अभी आपने क्या करना है कि जो इसका बैक नेक है उसकी कटिंग करनी है। मैंने आपको पहले बताया था कि आप स्टार्ट पे भी इसकी कटिंग कर सकते हैं और आगे जाके भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने अभी इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए जी, जितना आपने डीप रखना हो आप रख सकते हैं। और इसको कमीज़ की तरह आपने नहीं काटना, मतलब कमीज़ पे हम थोड़ा थोड़ा आधा आधा इंच उसको छोटा रखते हैं फ्रंट से, लेकिन इसको बिल्कुल मैंने फ्रंट और बैक को एक जैसा ही किया है, डीप नहीं, उसकी साइड जो है उसकी बात कर रही हूँ। और फिर इसके ऊपर पट्टी लेनी है रेब में और आपने इस तरह से इसको रखना है, क्योंकि फ्रंट और बैक की एक साथ ही पट्टी लगानी है आपने, इसलिए फ्रंट को और बैक को सेम शोल्डर से ही काटना चाहिए, ठीक है। और अभी ऐसे इसको सिलाई लगाते जाना है, थोड़ा थोड़ा कपड़ा साथ छोड़ के। इसको आप देख सकते हैं कि फ्रंट और बैक को एक साथ ही मैं एक ही पट्टी लगा रही हूँ। आपने भी सेम ऐसे ही कर लेना है, एक ही पट्टी लेनी है रेब में और फ्रंट की एक हिस्से से शुरू करनी है, साथ बैक के साथ भी लगानी है और फिर जो फ्रंट की दूसरी साइड है वहाँ पे आके ये देखें इसको ख़त्म कर देना है इस जगह पे।
तो ये लगाने के बाद अभी आपने इसके अंदर कट देने हैं ताकि जब इसको सीधा करें तो इसमें जोल वगैरह नहीं आए। और फिर आपने इस तरह से इसको फोल्ड करना है, ये देखें। और बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम बैक नेक के ऊपर सिलाई लगाते हैं वैसे इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेनी है ताकि जब इसको फोल्ड करेंगे तो आसानी रहे और सफाई के साथ ये फोल्ड हो जाए। ये देखें जी, इस तरह से इसके ऊपर सिलाई लगा ली है और उसके बाद मैंने इसको तरपाई कर लेनी है। ये देखें, यहाँ से थोड़ी सी जो लेस थी वो भी मैंने अंदर की तरफ कर ली है ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो अच्छी हो जाए। और फिर आपने ये देखें ऐसे करके इसको और फोल्ड करना है और फिर इसको तरपाई कर लेनी है। आप चाहें तो सिलाई लगा सकते हैं, वैसे तरपाई जो है वो ज़्यादा अच्छी लगेगी, सफाई के साथ होगी। तो मैं आपको दूसरी तरफ भी फोल्ड करके दिखा देती हूँ। ये देखें, ऐसे आपने इसको फोल्ड करना है और यहाँ से एक बार फिर फोल्ड करना है और फिर इसको तरपाई कर लेनी है। और अभी ये देखें जिसका जो बैक नेक है वो भी रेडी है, मतलब नेक इसका सारा रेडी है, सिर्फ स्लीव्स रह गए हैं और नीचे से भी मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। अम्ब्रेला फ़्रॉक को फोल्ड करने का तरीका भी ऑलरेडी मैंने अपनी वीडियो में शेयर किया हुआ है, लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप देख लीजिएगा अगर आपको मुश्किल होती है नीचे से फोल्ड करने में। अब ये देखें जो हमने साइड से कपड़ा उतारा था वही मेरे पास कपड़ा है स्लीव्स के लिए। तो इसके जो स्लीव्स हैं वो थोड़े छोटे बनेंगे, तो फिफ्टीन इंचज़ तक मैंने इसकी लेंथ ली है। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा है तो आपको ऐसे स्लीव्स नहीं बनाने तो आप ना बनाइएगा, क्योंकि ये मेरे पास कपड़ा ही इतना था स्लीव्स के लिए। तो इनमें मैं जोड़ लगाऊंगी, इसके ऊपर बिल्कुल जो है वो जोड़ आएगा। आप देख सकते हैं एक बाजू वो है और एक ये वाला है, तो ये इनफ नहीं है खुले होने के लिए, इसलिए मुझे इसमें जोड़ वगैरह लगाना पड़ेंगे। तो ये कपड़े पे डिपेंड करता है, अगर आपके पास खुला कपड़ा है ज़्यादा है तो आप फुल स्लीव्स बनाइएगा, ज़्यादा अच्छे लगेंगे। इसकी मैंने जो चौड़ाई है वो नाइन इंचज़ तक चौड़ाई ले ली है और अभी जो एक्स्ट्रा था उसको मैंने काट दिया है। अभी सबसे पहले इसका जो शोल्डर है उसकी कटिंग करनी है, यानी कि आर्म होल। तो मैं थ्री इंचज़ लूँगी यहाँ से और फिर इसको ऐसे गुलाई दे लूँगी और इसी जगह से सेम इसकी जो कटिंग है वो कर लेनी है। और जो मैं आर्म होल लूँगी वो है जनाब एट एंड हाफ़ इंचज़, आपका जितना हो आप अपना ले सकते हैं। तो मैंने एट एंड हाफ़ इंचज़ पे यहाँ पे निशान लगा देना है।
ये देखें जी। और उसके बाद फ्रंट से मुझे ये नीचे से देखना पड़ रहा है क्योंकि नीचे वाले बाजू का एक हिस्सा जो है वो छोटा है तो उस हिसाब से मुझे इसकी कटिंग करना पड़ेगी। तो वो तकरीबन मेरा फाइव इंचज़ तक बनता है, फाइव एंड हाफ़ इंचज़ तक। तो मैं ये जो निशान है सिक्स इंचज़ तक लगाऊंगी और फिर इस तरह से इनको लाइन लगानी है और इसकी जो कटिंग है वो कर देनी है। अभी मेरे पास अभी भी वो इनफ नहीं है, इसलिए मुझे इसकी लेंथ जो है वो थोड़ी छोटी करनी पड़ रही है, तकरीबन टू इंचज़। और अभी इसकी लेंथ मैं आपको बता देती हूँ, ये है थर्टीन इंचज़। तो ये मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें आगे जोड़ डालना है, जो कि मैं वही कपड़ा ले रही हूँ इसके ट्राउज़र का। इसकी चौड़ाई जो है वो मैंने ली है फाइव इंचज़ और इसको ये देखें इसके स्लीव्स जितनी ही हैं। और अभी आपने इसको फोल्ड करना है और इसके ऊपर रख के सिलाई लगा देनी है इस तरह से। ये गुम सिलाई में भी आता है, लेकिन मैं सीधी सिलाई यहाँ से लगाऊंगी और इसको सीधा करने के बाद ये इस तरह से हो जाएगा। तो बस मैंने ऐसे ही इसको सिलाई कर लेना है दोनों स्लीव्स को। ये देखें आगे मैंने पट्टी लगा ली है, ये देखें सिलाई गुम नहीं है, मैंने वैसे ही सीधी सिलाई लगाई है। और फिर इसकी आपने फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। और अभी ये देखें स्लीव्स रेडी हो गए हैं, इसको फ्रॉक के साथ आपने अटैच करना है। स्लीव्स को मैंने सीधे ही रखा है और जो फ्रॉक है उसको उल्टा कर लेना है और फिर आपने स्लीव्स के जो आर्म होल हैं उनको पकड़ना है और जो फ्रॉक के आर्म होल है उसमें इस तरह से आपने डालना है और फिर इन दोनों की जो फिटिंग लाइन है उनको आपने मिलाना है और वहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट कर देनी है। ये देखें ऐसे यहाँ पे सिलाई लगा देनी है और सेम ऐसे ही दूसरा भी लगा देना है। और अभी ये है जी फ़्रॉक की फ़ाइनल लुक। बहुत ही ज़बरदस्त फ़्रॉक बनी है, बहुत ही प्यारी सी बनी है और इसका जो घेर है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने बटन जो हैं वो लगा लिए हैं, टेन बटन मैंने लगाए हैं दो दो करके। तो ये देखें इस तरह से ये गैप भी आप देख सकते हैं फ्रंट और बैक का। बैक थोड़ी लंबी है सिक्स इंचज़ तक और फ्रंट थोड़ी ऊंची है। अभी आप देख सकते हैं कि इसका घेर जो है वो बहुत ही प्यारा लग रहा है, बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे इसमें हमने चुनट वगैरह दी हो। मैं आपको इसकी बैक पे दिखाती हूँ ज़रा, इसको इस तरह करके कि आपको आइडिया हो जाए कि इसका घेर जो है वो कितना है। ये देखें ऐसे इसका घेर है, फ्रंट भी सेम ऐसे ही है, बस उसकी जो फ्रंट की लेंथ है वो थोड़ी सी कम है, विड्थ उतनी ही है जितनी बैक की है। और ये बहुत ही प्यारी सी फ़्रॉक जो है वो रेडी हो गई है। ये देखें जी इस तरह से। तो बस यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी आज की डिज़ाइनिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की फ़्रॉक डिज़ाइनिंग कैसी लगी। अगर आप ऐसा डिज़ाइन बनाएंगे तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर सेंड कीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।